तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि backlink kya hota hai, backlink kaise बनाया जाता है। अगर आपने ब्लॉगिंग स्टार्ट की हो और आप ब्लॉगिंग से आपको यहां पर तुरंत बैकलिंक बनाना है, तुरंत आपके वेबसाइट को गूगल में रैंक कराना है टॉप टेन पेजेस में, तो आपको बैकलिंक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भाई बैकलिंक बनाओगे तभी जाकर आपका वेबसाइट रैंक करेगा। तो मैं हर एक इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। जैसे आपको ये भी पता लगेगा कि आपके वेबसाइट से रिलेटेड आपका कोई भी नीच हो तो उसके लिए आपको कहाँ से बैकलिंक मिलेगा। मैं हर चीज़ यहाँ पर वर्डपैड में यहाँ पर लिख रखा हूँ। मैं फेस स्कैम नहीं कर पा रहा हूँ, इसीलिए मैं वर्डपैड में लिख रखा हूं और जो भी चीज़ मैं आपको होगा वो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको समझा देता हूं कि बैकलिंक होता क्या है। तो बैकलिंक एक ऐसा तरीका है जिससे आपका वेबसाइट, जैसे आज आपने वेबसाइट बनाया है, जैसे आप आज आपने यहाँ एक डोमेन लिया है, ए डोमेन लिया है, तो ए डोमेन लिया है तो ए डोमेन है जो कोई नहीं जानता है। अगर आपको यहाँ पर न्यू डोमेन लिया है तो गूगल भी नहीं जानता है कि आपका जो डोमेन है जो आपके नाम से है, और आपके नाम से भी है तो आपको रैंक कैसे कराना है वो भी उसको नहीं पता होता है, क्योंकि आपका डोमेन है जो ट्रस्टेबल है या फिर नहीं है। लेकिन आपको इनिशियली वे में ही जो वन डे या टू डेज के बाद आपको अर्निंग करनी है, वेबसाइट से Traffic लानी है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर बैकलिंक की सहारा होता है। जैसे यहाँ पर ये डोमेन है और ये रहा बे डोमेन, तो ए डोमेन ऑलरेडी अगर गूगल में रैंक है, ऑलरेडी इसमें बहुत ज़्यादा Traffic आ रहा है। बाय the way मान लो इसमें बहुत ज़्यादा Traffic आ रहा है, अगर अगर इसमें बात करूँ तो एक हज़ार दो हज़ार बे जो एक घंटा का Traffic आ जा रहा है। तो अगर आपको बी डोमेन नया है और आपको फ्रेंड का है तो इसमें अगर बैकलिंक लेना चाहते हो तो सिर्फ इसका लिंक है जो अगर इस पोस्ट में डाल देगा तो ये बैकलिंक की इसको कहते हैं। और इस बैकलिंक के थ्रू अगर गूगल भी देखेगा तो आपको यहाँ पर भी फॉलो करेगा और आपके वेबसाइट पर भी Traffic भेजेगा। इसी को बैकलिंक कहा जाता है। अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आता है तो मैं एक रियल लाइफ एग्जांपल देता हूं जो यहाँ पर लैंग्वेज, लोकल लैंग्वेज में समझाता हूं। जैसे मैं शाहरुख खान की बात करूं तो या फिर कोई भी सेलिब्रिटी जैसे अमिताभ बच्चन की बात करूं तो वो कोई भी यहाँ पर प्रोडक्ट का रिव्यू करते हैं। जैसे यहाँ पर देख सकते हो, जैसे एक नया हॉर्लिक्स आया तो हॉर्लिक्स का जो जूनियर हॉर्लिक्स है उसका अगर प्रोडक्ट का रिव्यू कर रहे हैं तो उस प्रोडक्ट का रिव्यू करने के बाद देखो जूनियर हॉर्लिक्स को हर कोई नहीं जानता है, लेकिन शाहरुख खान या फिर अमिताभ बच्चन को हर कोई जानता है। तो होगा क्या, वो जो शाहरुख खान या फिर अमिताभ बच्चन की मदद से बहुत सारे लोग वो प्रोडक्ट को परचेज करना चाहेंगे, क्योंकि वो वो एक ट्रस्टेबल बंदा है और आपको यहाँ पर ट्रस्ट करना होगा। तो आपको भी लगेगा कि ये जो जो प्रोडक्ट है वो स्पॉन्सर्ड कर रहा है तो हो सकता है ये प्रोडक्ट बढ़िया हो इसीलिए वो स्पॉन्सर कर रहा है। ऐसा करने से उस कंपनी का प्रोडक्ट भी ज़्यादा बिकेगा और आपको यहाँ पर बेनिफिट भी होगा, इसीलिए इसको कहते हैं बैकलिंक। तो यहाँ पर समझ गए होंगे। तो बैकलिंक करना क्या है, यहाँ पर एक वेबसाइट को अदर वेबसाइट से इंटरलिंकिंग करने का एक मेथड है। अब कैसे करना है, क्योंकि होता क्या है, कई बार आप बैड बैकलिंक ले लेते हो जिसकी वजह से आपका साइट भी बैन हो जाता है। कई बार आप जेन्युइन बैकलिंक लेते हो तो एक दो दिन में आपका वेबसाइट का जो आर्टिकल है वो रैंक करना शुरू कर देता है। तो इसीलिए आपको क्वालिटी और क्वांटिटी बैकलिंक पर ध्यान देनी चाहिए। अब आपने समझ गया होगा backlink kya hota hai, कैसे बनाते हैं। अब मैं आपको ये बताऊंगा। सबसे पहले मैं बता दूं बैकलिंक का भी क्वालिटी होता है। जैसे यहाँ पर मैं बैकलिंक का टाइप करूं तो कई बार मैं आपको बैड बैकलिंक मिल जाएगा, कई बार आपको यहाँ पर जो गुड बैकलिंक मिलेगा। लेकिन टाइप की बात करूं तो बैकलिंक का यहाँ पर दो टाइप होता है, यहाँ से देख सकते हो do follow backlink, जिसका मैं एग्जांपल भी दिखा दे रहा हूँ, और नीचे होता है नो फॉलो बैकलिंक। यहाँ पर देख सकते हो मैंने हर चीज लिख रखा है। तो नो फॉलो बैकलिंक और do follow backlink क्या होता है, इसको कैसे लेना होता है, दोनों में से कौन आपके लिए प्रॉफिट होगा आपके वेबसाइट के लिए। अगर आपने नया वेबसाइट बनाया है तब आपको कौन सा बैकलिंक को प्रेफर करना चाहिए, क्योंकि आपके वेबसाइट पर Traffic चाहिए। तो मैं बता दूं, अगर दोनों में सबसे पहले अंतर क्या होता है, तो do follow backlink का मतलब ये होता है, अगर आपका वेबसाइट में जैसे ये वेबसाइट है जो ऑलरेडी गूगल में है, बहुत जैसे दो साल से है, और आपने एक बी वेबसाइट बनाया है जो ऑलरेडी आपका है, तो मान के चलते हैं कि ये वेबसाइट है जो आपका फ्रेंड का है, जो ऑलरेडी एक साल से ब्लॉगिंग कर रहा है, एक साइड से उसका वेबसाइट है जो गूगल में रैंक वगैरह कर रहा है, तो इसका जो ट्रस्टेबल होता है, इसका जो जो यहाँ पर ट्रस्टेबल डोमेन डोमेन अथॉरिटी होता है जो बढ़िया होता है। तो बढ़िया होने की मदद से आपका भी वेबसाइट में यहाँ पर देखो, अगर आपका वेबसाइट का कोई भी पोस्ट है, जब जबकि आपने यहाँ पर एक आर्टिकल्स लिखा है how to grow YouTube channel या फिर how to earn money online, जैसे आपने यहाँ पर लिखा है how to earn money online, तो ये वाला जो आर्टिकल्स है, अगर ये आर्टिकल्स का लिंक है जो अगर ये वाला वेबसाइट में उसी उसी नीच से रिलेटेड, जैसे ये भी बंदा लिखा है how to earn money online, उसी नीच से रिलेटेड अगर इसमें इंटरलिंकिंग कर देगी, तब सीधे तौर पर आपके वेबसाइट पर जब भी ये वाला वेबसाइट है, जो ये वेबसाइट है, अगर इस ये वेबसाइट में कोई भी आएगा, कोई भी यूजर Traffic वगैरह आएगा, तो वो डायरेक्ट गूगल इसको इस वेबसाइट में भी भेजेगा। यहाँ पर इसी इसको ये वेबसाइट है, इसको अलाउ करना पड़ेगा, यानी कि do follow देना पड़ेगा। Do follow का यहाँ पर सिंबल इस तरह से होता है, जो देख सकते हो इस तरह से आपको दिखेगा। जो अगर ब्लॉगिंग कर रहे हो तो उनको पता होगा कि कैसे दिखता है do follow का। और यहाँ पर do follow का मतलब ये भी होता है, आप ये यूजर है, ये वेबसाइट का ऑनर है, वो ये अलाउ कर रहा है कि ये जो आप गूगल का क्रॉलर आ रहा है वो इसमें भी जाओ, और जो यहाँ पर जो यहाँ डोमेन अथॉरिटी है कुछ इसमें भी डिवाइड होगा, तो इससे इसका वेबसाइट का भी ट्रस्टेबल होगा, क्योंकि एक ऑलरेडी बंदा ट्रस्टेबल है तो इससे भी इसका ट्रस्टेबल होगा। तो इस तरह से आपको यहाँ पर जो do follow backlink इसको कहते हैं। अब जो नो फॉलो बैकलिंक होता है वो भी मैं समझा देता हूँ। तो दोनों सिमिलर है, जैसे नो फॉलो बैकलिंक का साफ मीनिंग से ही आपको पता लग रहा है, ढेर उसी तरह से है। जैसे यहाँ पर देखोगे एक वेबसाइट है और अगर ये वेबसाइट जैसे ये वाला वेबसाइट है और ये वेबसाइट में से बी वेबसाइट में जा रहा है, लेकिन सिर्फ इन्होंने लिंक डाल रखा है, उसमें do follow का इस तरह का जो सिंबल होता है वो नहीं लगा रखा है, तो इसमें क्रॉलर तो जाएगा, लेकिन ये जो वेबसाइट का ऑनर है वो ये मना कर रहा है कि भाई आप जाओ तो, लेकिन अगर इसमें डोमेन अथॉरिटी वगैरह है, कैसा वेबसाइट है, इसका स्पैम स्कोर क्या है, इसका क्या रेटिंग है, अगर ये न्यू वेबसाइट है तो क्या करोगे क्या नहीं करोगे, मुझसे कोई मतलब नहीं है। इसी को कहते हैं नो फॉलो बैकलिंक, जो इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। इसमें साफ एट्रीब्यूट में लगा हुआ होता है नो फॉलो बैकलिंक, और यहाँ पर वेबसाइट का नेम होता है, जैसे मैंने अपना नाम लिखा रखा है वेबसाइट का, उसी तरह से यहाँ पर नेम वेबसाइट का होता है, तो इसी को कहते हैं नो फॉलो बैकलिंक। लेकिन होता क्या है, आपको यहाँ पर गूगल में रैंक करने के लिए आपके पास यहाँ पर do follow backlink होना चाहिए। आप कहाँ से लाते हैं, कैसे बनाते हैं, कौन सा अच्छा होता है, तो देखो do follow backlink बहुत बढ़िया होता है, और नो फॉलो बैकलिंक का आप प्रेफर कम करोगे तो बढ़िया रहेगा, क्योंकि वेबसाइट को अगर गूगल में रैंक कराना है, Traffic लाना है, तो do follow backlink के ऊपर में ही आपको जाना होगा। अब जो गाइस सबसे इंपॉर्टेंट बात कि मैंने बैकलिंक तो समझ लिया, backlink kya hota hai, कौन सा बैकलिंक बढ़िया होता है, क्वालिटी बैकलिंक कैसे जनरेट करें, ये मैं समझाता हूँ। और बैकलिंक लाना है कहाँ से वो भी आपको तो जानना जरूरी है भाई। बैकलिंक अगर आपके पास है ही नहीं, कहाँ से लाओगे, कौन सा बैकलिंक देगा, कौन वेबसाइट आपको देगी, कौन सा सोशल मीडिया से लाओगे, वो भी जानना जरूरी है।
इसको भी मैंने यहाँ पर लिख रखा है। यहाँ पर देख सकते हो best way to get backlink, website to create backlink. मैंने आपको वेबसाइट को कैसे क्रिएट करना है वेबसाइट पर बैकलिंक, वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं पांच जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड है, बहुत सारे ब्लॉगर यही, जैसे पर्सनली मैं भी यूज करता हूँ, ये मेथड को आपको यहाँ पर यूज करना होगा। तो सबसे पहले देखो फोर मेथड मैं बता रहा हूँ, पांच मेथड भी आपको यहाँ पर देख लेना है। तो मैं फोर मेथड सबसे पहले डिस्कस कर लेता हूँ। तो सबसे पहला नंबर का मेथड यह है शेयर्ड विथ क्लब, यानी कि यहाँ पर देखो सेम नीच का वेबसाइट को आपको ढूंढना है, उसके साथ गेस्ट पोस्टिंग करना है। अब ये कैसे होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आपको गूगल का ही मदद लेना पड़ेगा। सबसे पहले करना क्या होगा, अगर आपके वेबसाइट जैसे अगर आपके वेबसाइट डिजाइन के मामला में है, जैसे मेहंदी डिजाइन वगैरह हो गया, वो सब डिजाइन के बारे में आप अगर वेबसाइट पर पब्लिक कर रहे हो तो उसी तरह के वेबसाइट को आपको खोजना होगा। अब वो कहाँ मिलेगा वो भी मैं बता रहा हूँ। गूगल पर जाना है, मैं आपको बता दूंगा। अगर इस पर मैं डिटेल्स चाहोगे, ये चारों पर डिटेल्स अगर अच्छी तरह से चाहोगे कि भाई एक एक पॉइंट को समझाओ, एक एक पॉइंट को आप दिखाओ, मतलब कैसे होता है वो आपको बताओ, तो मैं आपको अगले वीडियो में बता दूंगा, क्योंकि ये वाला वीडियो में इम्पॉसिबल है, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। तो मैं आपको सिर्फ ये बताता हूँ कि करना क्या होता है। गूगल पर जाओ और सर्च करो, जैसे आपका फैशन या फिर लाइफ स्टाइल का है तो लाइफ स्टाइल कैटेगरी सर्च करो और आपको जब बहुत सारे वेबसाइट का लिंक मिल जाएंगे, बहुत सारे वेबसाइट का लिंक मिल जाएंगे, जिसमें से टॉप वन या टू जो प्रेफर करना होगा, जो मैं आपको बता देता हूँ वो टॉप टेन का ही प्रेफर करना, क्योंकि अगर आप टॉप हंड्रेड का प्रेफर वेबसाइट को पिकअप कर रहे हो तो उससे आपको कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि उसका वेबसाइट खुद नहीं रैंक कर रहा है तो आपको कैसे रैंक कराएगा। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, जो जो टॉप वन है या टू है उसका कॉन्टैक्टस पेज होता है, जिस तरह से आप अपने वेबसाइट का कॉन्टैक्टस पेज बना रखे हो उसी तरह से वो सारा वेबसाइट में कॉन्टैक्टस पेज आपको मिल जाएंगे। वहां पर जाकर उस बंदे से कॉन्टैक्ट करना है। यहाँ पर होगा क्या, दो कंडीशन होगा। अगर वो वेबसाइट में लिंक देने के लिए बोलेगा कि आपका भी जैसे आपने एक आर्टिकल लिखा है सेम नीच पर और वो भी लिखा है, तो आपको मैं अगर लिंक देने के लिए बोलेगा तो हो सकता है वो फ्री में कर देगा, और अगर हो सकता है तो फ्री में करेगा, नहीं आपको अगर होगा तो वो पेड कुछ लेगा, पेड के लिए कुछ चार्ज वगैरह लेंगे। अब वो अपना चार्ज वगैरह होता है, कितना उसका वेबसाइट का डोमेन अथॉरिटी है उसके ऊपर डिपेंड करता है। अब जो सेकंड पॉइंट है यहाँ पर write quality content full information. देखो होता क्या है, ये सबसे बड़ी बैकलिंक है जो खुद आप बना सकते हो, कहीं पर भी किसी के साथ कांटेक्ट करने की जरूरत नहीं है, किसी से आपको यहाँ पर कुछ करने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले मैं बता दूं हूँ, एक अच्छी आर्टिकल्स लिखो जिसपे हर एक इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। जैसे आपको एक अच्छी वीडियो मिल जाए मिल गया है मेरा वाला, जिस पर हर एक बैकलिंक के बारे में इंफॉर्मेशन है, ठीक उसी तरह से आप एक अच्छे आर्टिकल्स लिखो। अगर यूजर कोई भी यूजर आपके वेबसाइट पर आता है तो उसका सारा डाउट क्लियर हो सके। जैसे आप कोई भी चीज़ के बारे में लिख रहे हो, ऑनलाइन बैंकिंग के बारे में लिख रहे हो, तो ऑनलाइन बैंकिंग से लेकर जितना भी होता है, नेट बैंकिंग, एफिलिएट बैंकिंग, जो भी होता है दिस डेट, उसको यहाँ पर लिखने की कोशिश करो। इसमें जितना चाहे उतना इन्फॉर्मेशन डाल सकते हो, उसके लिए आपको बेटर रहेगा। और उसमें फुल इन्फॉर्मेशन होने के बाद आपको क्वालिटी बैकलिंक मिल जाएगा, आपको दूसरे जगह से बैकलिंक लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब जो गाइस थर्ड पॉइंट है कमेंट ऑन अदर वेबसाइट। यहाँ पर होता क्या है, जैसे यहाँ पर आपने आर्टिकल्स ओपन किया है, है जैसे कोई भी आर्टिकल्स हो सकता है, how to earn money from online freelancing, इस तरह के आर्टिकल्स आपने लिखा है और उस आर्टिकल्स को आपने ओपन किया। इंटरनेट पर ऐसे बहुत सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे, अगर उस तरह के आर्टिकल्स को ओपन किया है तो उसमें जाओ, कमेंट बॉक्स में जाओ, जिस तरह से आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाते हो कमेंट जाकर करते हो, उसी तरह से उसमें जाओ, कमेंट करो और उसमें आर्टिकल्स में अपना लिंक छोड़ देना, जिससे होगा क्या, इसे डू फॉलो बैकलिंक तो नहीं मिलेगा लेकिन नो फॉलो बैकलिंक मिलेगा।
और कोई भी यूजर अगर उस आर्टिकल्स में पहुंचता है और आपके कमेंट को रीड करता है, उससे अच्छा लगेगा तो जरूर आपके जो लिंक है उस पर क्लिक करेगा और आपके वेबसाइट में जरूर जाएगा। ये भी एक तरीका है बहुत अच्छा बैकलिंक लेने के लिए। इससे भी आपका वेबसाइट में Traffic आएगा, वेबसाइट का ऑथोरिटी बढ़ेगा और उसी तरह से गूगल भी इसको मानेगा कि इस पर Traffic आ रहा है तो उसका जो सर्च इंजन का पेज है उसमें फर्स्ट या सेकंड पेज पर रैंक कराने की कोशिश करेगा। अब जो फोर्थ नंबर का पॉइंट है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, काफ़ी लोग इसी को यूज करते हैं, मैं भी पर्सनली यूज करता हूँ। इसमें करना कुछ भी नहीं है, इसमें भी कहीं पर जाने की जरूरत नहीं है। आप सोशल मीडिया पर खुद का पेज बना लो। जैसे अगर आपके पास यहाँ पर ब्लॉगिंग का है, जैसे आप ब्लॉगिंग का लिख रहे हो तो ब्लॉगिंग के बारे में जो भी आपका आर्टिकल्स है, जैसे उसी के रिलेटेड आप पेज बना लो। एक फेसबुक पेज बना लो, जैसे यहाँ पर फेसबुक पेज बना लिया, एक पिन इंटरेस्ट पर बना लो, एक Instagram पर बना लो, एक ट्विटर पर बना लो, एक लिंक्डइन पर बना लो और सारा मैं लिंक वगैरह ऐड कर दो। इस तरह से लिंक ऐड करोगे तो इस तरह से आपको यहाँ पर जो वेबसाइट का शेयर्ड Hosting होता है, जो शेयर्ड सॉरी शेयर्ड जो वेबसाइट सोशल मीडिया होता है, उसी नीच से रिलेटेड अगर बनाओगे तो जरूर आपके Traffic आएंगे। क्योंकि जब भी आपके वेबसाइट का जो शेयर्ड Hosting शेयर्ड जो जो ग्रुप होता है उस पर अगर Traffic आते हैं, जैसे आपको सोशल मीडिया पर आपने यहाँ पर जैसे आपने Instagram पर पेज बना लिया है, Instagram पर जैसे ही आपने प्रोफाइल क्रिएट कर लिया है उस पर अगर Traffic आएंगे तो उसका लिंक ऑप्शन पर डाल दोगे, लिंक डाल दोगे वेबसाइट का, उस पर जैसे ही क्लिक करके आपके वेबसाइट का पोस्टिंग पर जरूर आएगा। इससे भी आपका वेबसाइट पर काफ़ी डिफेक्ट पड़ेगा और वेबसाइट भी रैंकिंग करना शुरू कर देगा, क्योंकि इस तरह का जो बैकलिंक होता है उसको do follow backlink कहते हैं। और यहाँ पर मैंने बता दिया do follow क्या होता है और नो फॉलो क्या होता है, हर चीज़ को मैंने बता दिया। अगर पहचानना है तो इस तरह से अगर दिया हुआ है तो do follow है, अगर इस तरह से दिया हुआ है तो सीधा नो फॉलो बैकलिंक है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।